नमस्कार, AARYAA NEWS देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ अलका सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज infrastructure and investment improving logistic efficiency with the P M Gati Shakti national master plan पर पोस्ट बजट वेबिनार को संबोधित करेंगे। एक अधिकारी ने शुक्रवार को ये जानकारी दी। बजट घोषणाओं के कार्यान्वयन के लिए विचारों की तलाश के लिए केंद्र सरकार की तरफ से आयोजित किए जा रहे बारह पोस्ट बजट वेबिनार का ये एक हिस्सा है। केंद्रीय बजट सात प्राथमिकताओं को अपनाता है जो एक दूसरे के पूरक है और अमृतकाल के माध्यम से मार्गदर्शन करने वाले सप्त ऋषि के रूप में कार्य कर रहे हैं। वेबिनार का आयोजन सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की तरफ से सब प्रमुख मंत्रालय के रूप में D P I I T वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के सहयोग से लीड मिनिस्ट्री के रूप में किया जा रहा है। वेबिनार को पूर्ण उद्घाटन और समापन सत्रों के प्रारूप में संचालित किया जाएगा और तीन समानांतर ब्रेकआउट सत्रों में विभाजित किया जाएगा। वहीं chief justice of India D Y Chandrachud ने कहा कि झूठी खबर के दौर में सच पीड़ित हो गया है और सोशल मीडिया के प्रसार के साथ ही हालात ऐसे बन गए हैं कि कई बार जो कुछ कहा या सुना जाता है उसकी तार्किक आधार पर कभी पुष्टि नहीं की जा सकती। C J I Chandrachud American Bar Association India conference दो हज़ार तेईस में law in age of globalisation conversation of India and West विषय पर बोल रहे थे। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि हम ऐसे युग में रहते हैं जहां लोगों के पास सब्र और सहिष्णुता की कमी है, क्योंकि वे ऐसे नजरियों को स्वीकार करने के इच्छुक नहीं हैं जो उनके दृष्टिकोण से अलग हो। सीजेआई ने प्रौद्योगिकी और न्यायपालिका की ओर से खासकर कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान इसका इस्तेमाल न्यायिक पेशे के सामने आने वाले मसले और ज्यादा महिला न्यायाधीशों समेत अलग अलग मुद्दों पर अपनी बात रखी। सीजेआई ने कहा कि झूठी खबरों के दौर में सच शिकार हो गया है। सोशल मीडिया के प्रसार के साथ जो कुछ बीज के रूप में कहा जाता है वो वस्तुतः एक पूरे सिद्धांत में अंकुरित होता है, जिसका कभी तर्क संगत विज्ञान की कसौटी पर परीक्षण नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि भारतीय संविधान वैश्वीकरण का एक प्रमुख उदाहरण है और ये हमारे वैश्वीकरण के युग में प्रवेश करने से पहले से है।
वहीं संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में पाकिस्तान की विदेश राज्य मंत्री हिना रब्बानी खार ने एक बार फिर भारत पर झूठे आरोप लगाने की कोशिश की है। हालांकि उनके सभी आरोपों पर भारत ने भी करारा जवाब दिया है। भारतीय राजनयिक सीमा पुजानी ने पाकिस्तान को आतंकवाद के मुद्दे पर आड़े हाथ लिया है, उसे आईना दिखाने का काम किया है। सीमा पुजानी ने कहा कि कोई भी धार्मिक अल्पसंख्यक आज पाकिस्तान में स्वतंत्र रूप से नहीं रह सकता या अपने धर्म का पालन नहीं कर सकता। दुनिया भर में हजारों नागरिकों की मौत के लिए पाकिस्तान की नीतियां सीधे तौर पर जिम्मेदार हैं। पिछले एक दशक में जबरन लापता होने पर पाकिस्तान के अपने जांच आयोग को आठ हजार चार सौ तिरसठ शिकायतें मिली हैं। बलूच लोगों ने इस क्रूर नीति का खामियाजा भुगता है। छात्रों, डॉक्टरों, इंजीनियरों, शिक्षकों और समुदाय के नेताओं को नियमित रूप से गायब कर दिया जाता है। कश्मीर को लेकर भी भारत ने पाक को कड़ा जवाब दिया। पुजानी ने कहा कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेशों के पूरे क्षेत्र भारत का हिस्सा थे और हमेशा रहेंगे। पड़ोसी मुल्क हमेशा से भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाने का काम करता रहा है। ये पाकिस्तान की गलत प्राथमिकताओं का संकेत है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान भारतीय क्षेत्र पर अवैध कब्जा कर रहा है। वहीं असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर निशाना साधा है। उनका आरोप है कि राहुल ने यूनाइटेड किंगडम के कैम्ब्रिज बिजनेस स्कूल में अपनी टिप्पणी से भारत को बदनाम करने की कोशिश की है। शर्मा का कहना है कि राहुल ने विदेशी धरती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। इतना ही नहीं, उन्होंने राहुल को जॉर्ज सोरोस से भी जोड़ा। उन्होंने कहा, पहले एक विदेशी एजेंट हमारे देश के खिलाफ साजिश रचता है और फिर एक भारतीय नेता यानी राहुल गांधी विदेशी भूमि पर देश के पीएम पर निशाना साधते हैं। शर्मा ने कहा कि फिक्स है, ये सब फिक्स है। उन्होंने राहुल गांधी की इस टिप्पणी पर भी हमला किया कि कांग्रेस नेता ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान आतंकवादियों को दूर से देखा और उनके पास आए एक व्यक्ति ने उनकी ओर इशारा किया। इस पर शर्मा ने पूछा कि राहुल गांधी ने सुरक्षा एजेंसियों को इस घटना की सूचना क्यों नहीं दी। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी ने पुलवामा आतंकी हमले को कार बम जैसे चालीस सैनिक मारे गए बताया। वहीं हमीरपुर से बड़े हादसे की खबर सामने आई है, जहां लोहा भट्टी में काम करते समय चार लोग झुलस गए। सुमेरपुर थाना इलाके के रिमझिम इस्पात फैक्ट्री का ये पूरा मामला है, जहां काम करते समय फैक्ट्री प्रबंधन की गलती की वजह से चार लोग झुलस गए हैं। वहीं घटना की जानकारी पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने लोगों को अस्पताल में भर्ती करवाया।
इसमें आया है कि रिमझिम फैक्ट्री भरुआ में ब्लास्ट फर्नेस ब्लास्ट होने की वजह से चार लोग जली अवस्था में जिला अस्पताल की इमरजेंसी में लाए गए हैं, जिसमें अरविंद, जितेंद्र, चरण सिंह, छोटे सिंह, ये चार लोग हैं। अरविंद और जितेंद्र पूरी तरह से ठीक हैं। छोटे सिंह और चरण सिंह को भर्ती करके जो प्राथमिक उपचार है वो दिया जा रहा है, लेकिन वो।
रिमझिम में काम करते हैं, भट्टी में विस्फोट हुआ है, काम कर रहे थे, आग पूरा माल बाहर फेंक दिया, चार लोग जले हैं। इसमें मेरे साथी ज़्यादा जल गए हैं और इस कंपनी कोई सुविधा नहीं दे रही, न किसी चीज़ की देखभाल कर रही। वहाँ ले एम्बुलेंस गाड़ी कंपनी के लेके बाहर खड़ी कर दिया, ड्राइवर भाग गया, कोई न मैनेजर आया न कोई।
ये हमीरपुर से हमारे संवाददाता सत्यम सिंह फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सत्यम, हमीरपुर में लोहा भट्टी में काम करते वक्त हादसा हुआ है, चार मजदूर झुलस गए हैं, क्या कुछ अपडेट है इस खबर को लेकर आपके पास?
बिल्कुल अलका, बता दूं ये पूरा ही मामला हमीरपुर जिले के सुमेरपुर कस्बे में संचालित रिमझिम इस्पात फैक्ट्री का है, जहां पर बीती रात अचानक लोहे की भट्टी में विस्फोट हो गया, जिससे भट्टी के पास में जो चार लोग काम कर रहे थे वो गंभीर रूप से झुलस गए हैं।
हम्म
फिलहाल जो वहां पे स्थानीय लोग थे और पुलिस प्रशासन था वो मौके पर पहुंचा और चार लोगों को जो है वहां से अस्पताल पहुंचाया, जिसके बाद में जो है दो लोगों को कानपुर रेफर कर दिया गया है। अलका,
सत्यम, लापरवाही की बात सामने आ रही है, किस तरीके की लापरवाही बरती गई या फिर फैक्ट्री की तरफ से किन नियमों का या फिर सजगता नहीं रखी गई जिसकी वजह से ब्लास्ट हुआ?
बिल्कुल अलका बिल्कुल अलका बता दूं कि जो रिमझिम इस्पात फैक्ट्री है उसमें जो संसाधन है जो कि मजदूरों को होने चाहिए, जो जरूरत के सामान है, वो कहीं ना कहीं उपलब्ध नहीं हो पाते हैं, जिसकी वजह से जो वहाँ का प्रबंधन है वो इससे पहले भी जो है हादसों को जो है दावत दे चुका और कई मजदूरों की जानें भी जा चुकी हैं। ये पहला मामला नहीं है। फिलहाल में ये जो मामला निकलकर सामने आया है, जिसमें जो है जो भट्टी थी, लोहा भट्टी, उसके नजदीक जो काम कर रहे थे चार लोग, वो उनके ऊपर वही लावा गिर गया, जिसकी वजह से वो झुलस गए। फिलहाल में जो फैक्ट्री प्रबंधन है वो कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। अलका,
सत्यम, पीड़ित के परिजनों का क्या कुछ कहना है?
बिल्कुल, पीड़ित की जो परिजन है वो रात ही में पहुंचे और फैक्ट्री के बाहर में काफी देर हंगामा भी किया है।
हम्म
और हंगामा करने के बाद में जो है, क्योंकि हंगामा इसलिए की, किया है क्योंकि जो एम्बुलेंस थी वहां पे जो फैक्ट्री प्रबंधन की तरफ से लगाई गई थी, उसके चालक ने जब ये पूरे हादसे को देखा तो वो वहां से मौके से फरार हो गया, जिसकी वजह से और वहां पर जो है लोगों का गुस्सा फूट गया और वहां पे काफी हंगामा हुआ। फिलहाल पुलिस प्रशासन के सख्त रवैये के बाद में जो है ये सबको जो है सुचारू रूप से जो है उनका इलाज करवाया गया है और मामले को निपटाया गया है। फिलहाल में ये पहला मामला नहीं, इससे पहले भी बार बार मामले निकल के सामने आ रहा है और इस पूरे मामले को लेकर के जो है जो प्रबंधन है वो कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है और ना ही कुछ इनकी मुआवजे की बात कर रहा है। अलका,
सत्यम, पुलिस प्रशासन की तरफ से इस पूरे मामले में क्या कुछ किया जा रहा है? क्या फैक्ट्री प्रबंधन के खिलाफ इस हादसे को लेकर कोई एक्शन कर लेने की बात की गई है या फिर जो पीड़ित हैं उन परिवार की तरफ से फैक्ट्री प्रबंधन के ऊपर कोई आरोप लगाया गया है या शिकायत दर्ज कराई गई है?
बिल्कुल, फैक्ट्री प्रबंधन के ऊपर जो चार लोग झुलसे हैं उन्होंने जो है गंभीर आरोप लगाए हैं कि अगर ऐसी कोई वारदात हुई थी, पहली बात तो वहां पे जो सेफ्टी उपकरण है वो नहीं थे।
हम्म हम्म
सेफ्टी उपकरण की वजह से ये वारदातें आए दिन होती रहती हैं।
हम्म
अगर सेफ्टी की बात की जाए तो अगर ऐसे वारदात हुए भी तो वहां के जो एम्बुलेंस चालक है उनको कहीं ना कहीं इस मामले को देखना चाहिए था, जो मैनेजर है उनको ध्यान में रखना चाहिए था।
जी
फिलहाल जब जब उस मौके पर उस एम्बुलेंस चालक ने देखा तो वो वहां से मौके से फरार हो गए, जिसके और उनकी जान के लाले पड़ गए। फिलहाल में जो मौजूदा स्थानीय प्रशासन है, प्रशासन की मदद से वहां पे उनको नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिसके बाद में उनको जो है कानपुर रेफर कर दिया गया है। अलका,
सत्यम, क्या कुछ कार्रवाई की जा रही है पुलिस प्रशासन की तरफ से फैक्ट्री के खिलाफ या फैक्ट्री मालिक के खिलाफ, या पूछताछ चल रही है कि हादसा किस तरीके से हुआ, कोई जांच बिठाई गई है?
बिल्कुल, अभी फिलहाल पुलिस प्रशासन भी कुछ बोलने को तैयार नहीं है कि आखिरकार क्या है। फिलहाल जांच की जा रही है, ऐसी अपडेट मिली हुई है कि जांच की जा रही है कि आखिरकार कैसे हुआ ये पूरा माम, मामला क्या था, कैसे ये पूरा हादसा हुआ। फिलहाल में अभी पुलिस प्रशासन भी कुछ बोलने को तैयार नहीं है और अभी तक कोई भी ऐसी कोई F I R की अपडेट भी नहीं मिली हुई है। अलका।
बहुत बहुत धन्यवाद सत्यम इस खबर पर जानकारी देने के लिए। तो रिमझिम इस्पात फैक्ट्री में लोहे के भट्टी में ब्लास्ट होने की वजह से चार मजदूर घायल हो गए हैं। आरोप लगाया जा रहा है फैक्ट्री प्रबंधन पर कि मजदूरों को किसी भी तरीके के सुरक्षा उपकरण नहीं मुहैया कराए गए थे। इस हादसे में चार मजदूर झुलस गए हैं, जिनमें से दो की हालत गंभीर बताई जा रही है। फिलहाल इस अभी मरी झुलसे हुए लोगों का इलाज किया जा रहा है।
वहीं विराट कोहली इंदौर टेस्ट के बाद पत्नी अनुष्का शर्मा के साथ उज्जैन स्थित महाकाल ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने पहुंचे। कोहली और पत्नी अनुष्का शर्मा भस्म आरती में शामिल हुए। इसके साथ दोनों ने मंदिर के गर्भगृह में जाकर पंचामृत पूजन अभिषेक भी किया। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया है। इसमें पूर्व भारतीय कप्तान मंदिर के गर्भगृह के बाहर बैठे और भोलेनाथ की भक्ति में डूबे नजर आ रहे हैं। वीडियो में विराट पारंपरिक पोशाक पहने नजर आ रहे हैं। भगवान महाकाल के दर्शन के बाद अनुष्का शर्मा ने कहा कि भगवान महाकाल के आशीर्वाद पाकर उन्हें बहुत अच्छा लग रहा है। इस, इससे पहले नए साल की शुरुआत में विराट कोहली और अनुष्का शर्मा बाबा नीम करौली के आश्रम पहुंचे थे। वे दो दिन वृंदावन में ही रहे थे। इसके बाद वे आनंदमयी आश्रम पहुंचे, जहां उन्होंने संतों से मुलाकात की। वहीं त्रिपुरा, नागालैंड और मेघालय विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद गुरुवार रात पीएम नरेंद्र मोदी दिल्ली स्थित बीजेपी मुख्यालय पहुंचे और अपनी स्पीच में विपक्षी दलों पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि हमारी जीत से घबराए हुए कुछ कट्टर विरोधी कहते हैं कि मर जा मोदी, लेकिन देशवासी कहते हैं मत जा मोदी। तो वहीं एक जनसभा के दौरान जमकर जेपी नड्डा ने भी विपक्ष को खूब खरी खोटी सुनाई। आप भी सुनिए कि क्या कुछ कहा है प्रधानमंत्री मोदी ने, जेपी नड्डा ने।
जब कुछ लोग मोदी की कब्र खोदने की ख्वाहिश कर रहे हैं, जहां मौका पड़ता है कमल खिलता ही जा रहा है, खिलता ही जा रहा है। कुछ लोग कट्टर कट्टर की पहचान में लगे हुए हैं। वो हर काम बेईमानी भी कट्टरता से करते हैं। ये कट्टर लोग कहते हैं मर जा मोदी, वो कहते हैं मर जा मोदी, देश कह रहे हैं मत जा मोदी, मत जा मोदी, मत जा।
आज कांग्रेस का क्या हाल हो गया, कहीं देखने को नहीं मिलती है। लेकिन अभी भी अभी भी रस्सी जल गई है, बल नहीं गया है।
ऐठन चली गई, ऐठन अभी भी बरकरार है, जमीन खिसक गई है और अभी भी सुबुद्धि नाम की चीज दूर दूर तक उनके नजदीक नहीं आई है। अब देखिए किस तरीके की भाषा आज कांग्रेस पार्टी इस्तेमाल कर रही है, किस तरीके की असभ्य भाषा में उतर आए हैं, किस तरीके से प्रधानमंत्री जी के बारे में टिप्पणी कर रहे हैं, किस तरीके से राजनीति की हर सीमाओं को लांघ करके वो अपना छोटापन और ओछापन दिखा रहे हैं। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में आप सब लोग मिलकर हर जगह कमल ही कमल खिला रहे हैं, कमल ही कमल खिला रहे हैं। ये आपके नारे, ये मोदी जी के प्रति आपका प्यार, ये दुनिया में संदेश दे रहा है कि तुम अपनी भाषा से कितने भी नीचे चले जाओ, भारत मोदी जी के नेतृत्व में आगे ही बढ़ने वाला है और तीव्र गति से चलने वाला है।
आम आदमी पार्टी पापी आपका एक नेता है, उसने फेस टाइम कॉल करा के अरविंद केजरीवाल की बात एक और एक्यूज्ड समीर महेंद्रू से कराई और अरविंद केजरीवाल बोले मेरा बेटा है, चिंता ना करना समीर महेंद्रू, जो कहे घोटाला, वसूली, रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचार, काली कमाई, समझ लेना मैं ही कह रहा हूं, यही जांच एजेंसी ने कहा है। तो अरविंद केजरीवाल जी, अगर आप संवैधानिक पद पर बने रहेंगे तो एक
वहीं आगरा में भारतीय जनता पार्टी के पूर्व जिला महामंत्री प्रेमचंद्र कुशवाहा पर गुरुवार की देर रात अज्ञात लोगों ने हमला कर दिया, जिससे उनकी गाड़ी पर कुछ लोगों ने फायरिंग कर दी। उनकी गाड़ी का शीशा क्षतिग्रस्त हो गया, उस जबकि बीजेपी नेता ने किसी तरीके से भागकर अपनी जान बचाई। वहीं पुलिस को घटना की सूचना दी, जिसके बाद पुलिस ने फॉरेंसिक टीम बुलाकर मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी। दरअसल प्रेमचंद कुशवाहा ने बताया कि थाना थैया क्षेत्र के मुखरई गांव के पूर्व प्रधान उदय सिंह सिप्पल के घर में कुछ समय पहले चोरी हुई थी। इस मामले में वो उनके साथ थाना सैया प्रभारी से मुलाकात करने गए थे और जब वो वापस लौट रहे थे तभी ये वारदात हुई।
इनकी चोरी हुई थी कुछ माह पहले, जिसमें बाईस तोले सोना, पाँच लाख से अधिक की नकदी, एक तीन सौ पंद्रह बोर की राइफल और बीस जिंदा कारतूस।
या फिर लौटते समय क्या हुआ?
लौट जब हम उधर से मैं लौटा था तो मैं सी ओ डी रोड से अपने घर के लिए निकला, घर के लिए मैं आ रहा था तो इसी जगह पर जिस जगह हम लोग खड़े हैं, हाँ मैं अकेला था, बाकी के लोग अपने अपने जगह पर उतर गए थे।
ऐसा माइक सीधा ऐसा। हाँ। अकेले थे? बाकी लोग कहाँ रह गए थे? अच्छा अच्छा।
तो मैं जैसे ही इस जगह आया तो एक बाइक वाला यहाँ खड़ा था और उसकी लाइट जली हुई थी, शायद ब्रेक पर पैर रखा होगा, और एक लड़का पीछे हाथ करके इधर आ रहा था।
अच्छा अच्छा। अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो जैसे ही उसने पीछे से तमंचा निकाला, मैंने गाड़ी को भगा, भगा दिया।
कौन सी गाड़ी थी?
एक्सीलेटर टाटा सफारी मेरी U P S C B B zero सात सौ छियासी।
अच्छा अच्छा। अच्छा फिर?
और जैसे ही मैंने गाड़ी को भगाया, उन्होंने मेरे ऊपर फायर किया।
अच्छा अच्छा।
अगर गाड़ी थोड़ा सा।
वहीं हाथरस में हुए देश के बहुचर्चित मामले बुलगड़ी कांड में तीन आरोपी जेल से रिहा कर दिए गए हैं। रामू उर्फ रामकुमार, रवि और लवकुश तीनों आरोपी अलीगढ़ जेल से रिहा हुए हैं। हालांकि मुख्य आरोपी संदीप को न्यायालय ने आरोपी माना है और उसे उम्र कैद की सजा सुनाई है।
इसमें से तीन की रिहाई हुई है। संदीप को आजीवन कारावास हुई है, बाकी तीनों दोषमुक्त हो चुके हैं। तो इनकी रिहाई जो है आज सुबह कर दी गई है आठ बजे। कल नहीं इसलिए की गई कि इन्होंने सुरक्षा के कारण जो है पत्र दिया था कि मेरी रिहाई नहीं की जाए, मेरी।
वहीं रायबरेली में वाहन चेकिंग से बचकर भाग रहे बाइक सवार ने सामने आ रही दूसरी बाइक को टक्कर मार दी, जिससे दोनों बाइकों पर सवार महिला समेत चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। मामला जगतपुर के मली मलिहाडीह गांव के पास का है, जहां पुलिस बाइकों की चेकिंग कर रही है। चेकिंग के दौरान बाइक चालकों को रोकने की कोशिश की गई तो दो बाइकों में आमने सामने से भिड़ंत हो गई। अब सभी का प्राथमिक उपचार चल रहा है। दो लोगों की हालत गंभीर होने पर जिला अस्पताल उन्हें रेफर कर दिया गया है। अकलतरा से एक ऐसा नजारा देखने को मिला है जो ये सोचने पर मजबूर कर देगा कि आखिर ये कैसा प्रशासन है, ये कैसे अधिकारी हैं जो जन सुनवाई के नाम पर मजाक कर रहे हैं, क्योंकि लोगों की फरियाद को तो अनसुना कर दिया गया है।
कुछ नहीं उखाड़ सकते, मैं तो पैसे के दम पर सब कुछ कर लूंगा। ऐसा कर अब दिखा भी वो बात कि यहाँ प्लांट में अधिकारियों द्वारा बगैर सुनवाई के, बगैर गांव में सूचना दिए आज जन सुनवाई कर दिएगा। नियमों का उल्लंघन करते हुए किया गया है, जो हम लोग गांव वाले दुखी।
आ, हम ये चाहते हैं कि वहाँ पर जो अमरताल के जो गरीब हैं, जो मजदूर हैं, उनको उनका हक मिले, उनको रोजगार मिले और जन सुनवाई तो होना ही चाहिए फिर से गांव में अपना। और जो गरीब है ना, जो वास्तविक वो गरीब है, उसको भी सुविधा मिलना चाहिए। और जिस दिन उस गरीब को उपेक्षित होगा, उसको रोजगार नहीं मिलेगी तो हम।
एम वी के बायो एक पावर प्लांट के एक्सपेंशन के लिए जो है आज की जन सुनवाई अकलतरा में रखी गई थी। इसमें कि लगभग ढाई सौ से तीन सौ लोग लोगों ने अपने विचार रखे।
वहीं लखनऊ में उप मुख्यमंत्री Brajesh Pathak Islamic Centre of India पहुंचे, जहां उन्होंने वरिष्ठ मुस्लिम धर्मगुरु खालिद रशीद फरंगी महली से मुलाकात की। दरअसल शब बारात से पहले मौलाना से ये मुलाकात की गई, जहां होली और शब बारात त्योहार को लेकर चर्चा हुई। वहीं इस बीच ब्रजेश पाठक ने मौलाना के अमन कायम रखने की पहल की कोशिशों की सराहना की।
अप्रैल को होली खेली जाएगी और उसी दिन शब बारात है। और अपने मुल्क की हमेशा ये रवायत रही है और ख़ासकर अपने यू पी और लखनऊ की, कि यहाँ पे तमाम मज़ाहिब के लोग मिलजुल करके अपने अपने फेस्टिवल मनाते हैं। और पिछले साल तो होली और जुमा और शबरात एक दिन थे, उसमें हम लोगों ने जुमे का टाइम एक्सटेंड कर दिया था। हिंदू भाइयों ने होली की बारात का टाइम एक घंटा घटा दिया था और उसका नतीजा ये हुआ कि लोगों ने होली भी पूरी आज़ादी के साथ खेली और लोग अमन सुकून से शबरात भी सबने मनाई। तो इस साल भी यही अपील लोगों से की गई है कि सब लोग होली पूरी।
दोनों एक ही दिन पड़ रहे हैं और लखनऊ की बहुत पुरानी ये संस्कृति है और हम लोग आपस में मिलजुल करके रहते हैं। तो दोनों लोग सामंजस्य बना करके दोनों त्योहारों को धूमधाम से हम लोग मनाएंगे। और जैसा मौलाना साहब ने तय किया है और हमारे साथ पुलिस ऑफिसर्स, स्थानीय प्रशासन के सब लोग बैठे हैं, हम सब लोगों ने तय किया है कि शांतिपूर्वक ठीक ढंग से हम लोग बढ़िया त्यौहार मनाएंगे और कहीं कोई दिक्कत न हो, साफ सफाई पर, बिजली का और पुलिस प्रशासन की।
वहीं कन्नौज में कुछ दबंगों ने युवक को दौड़ा दौड़ा कर सरेआम पीटा, पर पुलिस अनजान बनी रही। यहां तक कि युवक को बचाने आए व्यक्ति से भी दबंग मारपीट करते रहे, पर पुलिस तब तक भी घटनास्थल पर नहीं पहुंच सकी। ये घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर अब पहुंच गया है और तेजी से वायरल भी हो रहा है। ठठिया कस्बे के जौनपुर रोड चौराहे का पूरा मामला बताया जा रहा है। मेरे साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए AARYAA NEWS. नमस्कार।